आसमानों को छूता हुआ ट्रैंगुलर शेप का ये स्ट्रक्चर देखने में बहुत ही आलिशान और खुबसुरत लग रहा है लेकिन जब आपको इस बिल्डिंग की दुबरी कहानी पता चलेगी तो यकिनन आप भी इस पर यकिन नहीं करेंगे 1080 फीट उची अपने इर्दगीर्द मौझूद दुसरी बिल्डिंग से ये 10 गुना लंबी बिल्डिंग देखने में किसी पिरामिंट जैसी लगती है लेकिन असल में एक होटल है जो पैरिस के एफिल टाउर से भी उचा है एरिया के हिसाब से इस होटल में 39 लेक स्क्वेर फीट की जगा और 3000 कमरे मौझूद है जिसकी वज़ा से ये होटल दुनिया के किसी भी जाने माने 5 स्टार होटल के साथ मुकाबला कर सकता है दुबई के बूर्ज खलिफा की तरह रात के वक्त इस होटल की दिवारों पर लाइट शोज और फायर वर्ड्स भी होते हैं जो पूरे शहर की फीजा में रंगिन रोशनियों की वज़ा बनते हैं पर हिरत की बात ये नहीं है कि ये होटल कितना खुबसूरत है या इसके अंदर क्या-क्या लग्जरी फेसिलेटी मोजूद है बलकि असल हिरानगी की बात तो ये है कि इस आलिशान होटल में आज तक एक भी गेस्ट दाखिल नहीं हुआ पिछले 30 सालों से ये होटल बिलकुल अकेला तनहां खड़ा है लेकिन सवाल ये है आखिर क्यों? क्यों इस आलिशान होटल में आज तक एक भी गेस्ट नहीं जा पाया? साड़े 5,000 करोड रुपे खर्च करके बनाये जाने वाला या बदनसीब होटल आखिर दुनिया के किस कोने में मौझूद है? टेकनिकल विकिपीडिया के वीडियो में एक बार फिर से आप सबी का स्वागत है इस शांदार होटल को देखते ही पहली नजर में इसा मालूम होता है कि अमेरिका, केनेडा या फिर किसी डिवलब कंट्री के शहर में बना हुआ है लेकिन आपको ये जानकर हिरानी होगी कि ये 105 मंजिला बिल्डिंग रूग यॉंग होटल के नाम से जानी जाती है जो नौर्थ कोरिया के केपिटल प्योंग गैंग में पिछले 30 सालों से बिल्कुल खाली खड़ी है अगर आपको ये नहीं पता तो आपको बताते चले कि नौर्थ कोरिया खुद को बताता तो डेमोकरेटिक कंट्री है लेकिन असल में ये एक ऐसी कंट्री है जिसको 1948 से एक ही फैमिली चला रही है कि इन फैमिली की तीन पिडियां पिछले 44 सालों से नौर्थ कोरिया पर जवरदस्ती राज कर रही है अपने स्ट्रिक कानूनों की वज़े से नौर्थ कोरिया अपने खिलाफ कहीं दुश्मन बना चुकी है और शायद इसी वज़े से ना ही इनके दुसरे कंट्री के साथ ट्रेड रिलेशन है और ना ही यहां टूरिस्ट आना पसंद करते हैं हड़ साल नौर्थ कोरिया में 30 लाक विज़िटर्स आते हैं देखने में फिगर काफी ज़्यादा लगता है लेकिन इसके पडोसी कंट्री यानि साथ कोरिया के सालाना 155 लाक विज़िटर्स के मुकाबले ये ना होने के बराबर ही है अब आपके जहन में ये सवाल आ रहा होगा कि अगर नौर्थ कोरिया में इतनी सकती है और यहां विज़िटर्स भी इतने कम जाते हैं तो आखिर इनको 3000 कमरों वाली इस आलिशान होटल की जरूरत क्यों पड़ी असल में ये बात है 1986 की जब युनाइटेड इस्टेट्स और सोवियत यूनियन के दोरान कोल्ड वार चल रही थी इस जंग में नौर्थ कोरिया सोवियत यूनियन की तरफदारी कर रहा था और जबकि इसका पड़ोसी कंट्री यानि की साउथ कोरिया अमेरिका की तरफ था क्योंकि एक कोल्ड वार थी इसी वज़े से इस जंग में हत्यारों का नहीं बलकि अपनी ताकत दिखाने का मुझायरा करना था नौर्थ और साउथ कोरिया दोनों ही एक दुसरे के दुश्मन थे और हर चीज में एक दुसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करते थे 1986 में एक साउथ कोरिया फर्म ने सिंगापूर में दुनिया का सबसे उचा होटल बनाया था जो आज स्टेमफोर्ड होटल के नाम से चाना जाता है इसके अलावा साउथ कोरिया में 1988 ओलमपिक होस्ट करने की तैयारियां भी जोरो शोरो से चल रही थी दुनिया का उस वक्त का सबसे उचा होटल और 1988 ओलमपिक की वज़े से साउथ कोरिया का पूरी दुनिया में बोल बाला था लेकिन ये बात नौर्थ कोरिया को किसी भी सुरत में हजम नहीं हो रही थी नौर्थ कोरिया ने टशन में आकर अपने पास भी एक फेस्टिवल कराने का फेसला किया जो की असल में ओलमपिक्स का कॉपिड वर्जन था ये फेस्टिवल 1989 में करवाया जाना था और उसमें आने वाले 22,000 पार्टिसेपेंट्स के लिए ना सिर्फ प्योंग गेंग का एरपोर्ट एक्स्टेंड किया गया बल्कि तेर्ड लाक लोगों के लिए एक प्रैंड न्यू स्टेडियम और तीन हजार कमरों वाला एक होटल भी बनवाने का फेसला किया गया ये होटल 105 स्टोरी उचा होना था जो करीब साउथ कुरिया के बनाए गये स्टेमफोर्ड होटल से वर्ल्ड रिकॉर्ड भी चिनने वाला था ना सिर्फ इतना ही बलकि उस वक्त दुनिया में सिर्फ 21 ऐसी बिल्डिंग्स थी जिनकी फ्लोर्स सो से भी ज़्यादा थी और उनमें रूग योंग होटल का नाम सबसे उपर था असल में नौर्थ कुरिया ने इतने बड़े बड़े हवाई फायर तो कर दिये थे लेकिन इतना उचा होटल बनाने का क्वाब उनके गले में आ चुका था इतनी उची बिल्डिंग बनाने के लिए बेशुमार स्टिल की जरूरत थी लेकिन स्टिल नौर्थ कुरिया के पास मौजूद नहीं था इसी वज़े से उन्होंने फैसला किया कि ये बिल्डिंग सिफ कॉन्कृट से बनाई जाएगी क्योंकि ये बिल्डिंग सिफ कॉन्कृट से बनाई जाने वाली थी इसलिए इसको कौन शेप दी गई और हर साइट को 75 डिग्रीज जुका हुआ रखा इस होटल के टॉप पर वर्ल्ड क्लास रिवॉल्विंग रेस्टरां और दुनिया की सबसे उच्छी observation desk बनाई जाने वाली थी इस होटल में जो facility रखने का प्लान किया गया था अगर नौर्थ कोरिया ये बनाने में कामियाब हो गया तो ना सिफ साउथ कोरिया बलकि वो पूरी दुनिया में अपनी काबिलियत साबित कर देता 1987 में इस होटल की construction तो start कर दी गई लेकिन जब 1989 में world festival हुआ तो 3000 कमरों वाला दुनिया का सबसे उचा होटल complete होने के करीब करीब भी नहीं था इज़द बचाने के लिए नौर्थ कोरिया ने इलान किया कि technical मसलों की वज़े से construction slow हो रही है लेकिन नौर्थ कोरिया ने हार ना मानी और होटल की नई डेट अनाउंस की अब होटल की नई ओपनिंग डेट नौर्थ कोरिया के सुप्रीम लीडर किम इल सुम की 80th birthday सेलिबरेट करने के मोगे पर रखी गई और वो थी 1992 में construction का का काम एक बार फिर से जोरो सोरो से start कर दिया गया लेकिन किसमत किसी भी तरह से नौर्थ कोरिया का साथ नहीं दे रही थी नौर्थ कोरिया जो कोल्ड वार में सोवियेट यूनियन के साथ दे रहा था 1991 में सोवियेट यूनियन टूट गया और North Korea की economy पुरी तरह से crash हो गी अब नहीं इसके पास किसी की support बाकी बची थी और नहीं इसके पास इतने पैसे थे कि वो इस building की construction continue रख सके लिहाजा structure को अधुरा ही छोड़ना पड़ गया और होटल की launch का ख्वाब जो North Korea ने देखा था एक बार फिर से बीच में ही लटक गया होटल की launch का जो वादा किया गया था वो अब दूसरी बार भी तूट गया था और दुनिया भर में North Korea का मजाग बनाया जाने लगा अगले 16 साल तक structure ऐसा ही खड़ा रहा जो North Korea केपिटल का व्यू अच्छा करने की बजाए उसको खराब कर रहा था क्योंकि ना ही इस पर पैंट किया गया था और ना ही Windows पेनल लगाए गये थे एक पॉइंट पर इस पूरे structure को गिराने का फैसला भी किया गया लेकिन इससे पुरी दुनिया में ये मैसे जाता कि North Korea के पास एक building बनाने की भी काबलियत नहीं है तो इसी वज़े से उनके पास इस structure को ऐसे ही छोड़ने के अलावा कोई option नहीं था कई सालों के बाद 2008 में एक Egyptian construction company के साथ deal की गई जिसमें वो अपने पेसों से इस hotel को complete भी करेंगे और उसको चलाएंगे भी North Korea का सुप्रीम लीडर किम इल सुम्क तो अब मर चुका था लेकिन एक बार फिर से hotel की opening सुप्रीम लीडर के 100 birthday के मोके पर 2012 में रखी गई Egyptian company ने सबसे बेले hotel पर खुबसूरत window पेनल लगाए ताकि ये capital city की खुबसूरती खराब ना करें लेकिन जब hotel के interior decoration का काम आया तो एक और मुसिबत गले आ गई 2012 में नए लीडर कीम जॉन उन ने North Korea का control समाल लिया था और उन्होंने आते ही कुछ ऐसे फेसले किये जिसकी वज़े से अमेरिका ने North Korea में luxury item इंपोर्ट करने पर पाबंदी लगा दी hotel का interior जिसमें लगने ही luxury item लगने थे वो अब North Korea इंपोर्ट नहीं कर पा रहा था hotel की नई opening date पर launch तो दूर की बाद ये अंदर से देखने लायक भी नहीं था और एक बार फिर से North Korea पूरी तरह से fail हो चुका था कई साल पहले जीद में आकर दुनिया का सबसे उचा hotel बनाने का जो हवाई fire जो North Korea ने किया था वो अब इनके गले पढ़ गया है दुनिया का सबसे उचा hotel तो दूर की बाद अब इस hotel को एक नए World Record से नवाजा गया है जी हाँ Guinness Book of World Record के मताबिक ये दुनिया की सबसे उची building है जो बिल्कुल खाली बड़ी हुई है आज भी सोटल पर रात के वक्त light shows और fireworks होते हैं लेकिन अंदर से ये बिल्कुल विरान भुद बंगले का मंजर पेश करती है उमीद है टेकनिकल विकिपेडिया की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहर शुक्रिया मिलते हैं अगली शांदर विडियो में